Hello friends, welcome to the platform of INNOVATORS ADDA. So आज के सेशन में हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक देखने वाले हैं। देखिए, मैं एक चीज आपको थोड़ा सा बता दूँ कि कुछ बच्चे थोड़ा सा ये थोड़ा उनका कहना था कि सर जो है वीडियोस सीरियल वाइज जो है आप अपलोड करिए, तो उस चीज को भी थोड़ा मैंने ध्यान में रखते हुए, और उन्होंने बोला कि सर एक एक सब्जेक्ट को स्टेप वाइज स्टेप जो है कंप्लीट करिए, तो इस बात को भी मैं ध्यान में रखते हुए जो है अभी मैं JURISPRUDENCE की, अभी मैंने एनडीडीएस पूरा खत्म कर दिया, JURISPRUDENCE जो है इसको पूरी तरीके से मैं खत्म कर देता हूँ, फिर दूसरे ऐसे धीरे धीरे सारे सब्जेक्ट को पकड़ते रहेंगे हम लोग, ठीक है। और एक एक सब्जेक्ट जो हमने शुरुआत की है उसको पूरी तरीके से खत्म कर देंगे हम लोग। तो आज के टॉपिक में जो हम लोग बात करने वाले हैं वो हम लोग बात करने वाले हैं PHARMACY ACT 1948 के। ये जो लेक्चर जिसकी मैं बात कर रहा हूं ये फार्मास्यूटिकल JURISPRUDENCE सब्जेक्ट है, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। किसके? कॉम्पिटेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से भी, यानी कि अगर आप कंपटीशन में कोई भी एग्जाम दे रहे हो, चाहे आप फार्मासिस्ट का एग्जाम दे रहे हो, चाहे आप GPAT का एग्जामिनेशन दे रहे हो, चाहे आप नाइपर का एग्जामिनेशन दे रहे हो, अगर आप GPAT का दे रहे हो, अगर आप फार्मासिस्ट का दे रहे हो, तो कम से कम तीन चार क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो यहाँ से, ठीक है। उसके अलावा ये यूनिवर्सिटी का सब्जेक्ट है ही। तो सबसे पहला जो सवाल पूछ लिया जाता है आपसे कि PHARMACY ACT कब आया था? सो PHARMACY ACT has came in 1948। याद रखिए एक वर्ड वही लोग यूज करते हैं, केम, कब आया और कब फोर्स हुआ, ये लागू कब हुआ। एक्ट के ईयर का आने का सेम भी हो सकता है, अलग हो सकता है, तो आपको make sure that you read the correct statement, आपको करेक्ट स्टेटमेंट जो है पढ़नी पड़ेगी कि किस ईयर में आया, 1948 में आया, और कब फोर्स हुआ, उसी साल लागू भी ये हो गया ये 1948 में। तो 1948 में सेम आया भी और 1948 में इंप्लीमेंट भी कर दिया गया, तो इसका इन्फोर्समेंट जो है सेम ईयर में हुआ है। लेकिन ज्यादातर और भी एक्ट है उनमें डिफरेंट डिफरेंट हो जाता है, जैसे ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक एक्ट 1940 लेकिन फोर्स 1945 में हुआ, तो ये बात आपको ध्यान देनी है। तो पहला सवाल कहां से बनता है कंपटीशन में कि किस ईयर में आया, एक सवाल आपका फिक्स हो गया यहाँ से। कब इन्फोर्स हुआ, दूसरा सवाल यहाँ से पूछ लिया जाता है कंफ्यूज करने के लिए आपको, तो इस बात को समझेंगे हम लोग, ठीक है। चलिए अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब कौन-कौन से की एरियाज हैं जिनको हमें डिस्कस करने की जरूरत है, जिन पे हमें बात करने की जरूरत है, ठीक है। देखिए वैसे तो ये एक्ट अपने आप में बहुत बड़ा है, लेकिन इसमें कुछ की पैरामीटर्स हैं, कुछ की टॉपिक्स हैं, कुछ की एरियाज हैं, we need to discuss, we need to focus on these areas. तो फोकस हमें डेफिनेशन पे करना चाहिए, कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस है। उसके अलावा फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया, देखो सबसे पहले तो ये जो एक्ट है, ये एक्ट एक्चुअली में है क्या, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। कब आया, कब इंप्लीमेंट हुआ, मकसद क्या था, what was the objective, the core intention, the core objective behind this act was, वो आपको जानना चाहिए। फिर उसके बाद की डेफिनेशन कि रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट क्या है, सेंट्रल काउंसिल क्या है, स्टेट काउंसिल क्या है।
ये सारी डेफिनेशन आपको समझनी पड़ेगी। उसके अलावा फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया, जिसको हम लोग कहते हैं शॉर्टकट में PCI, ये PCI है क्या, कौन इसको बनाता है, कौन कौन लोग इसके अंदर होते हैं, ये सब पूछा जाता है। ज्वाइंट स्टेट काउंसिल यानी कि दो स्टेट की एक ही PCI भी हो सकता है, जैसे पंजाब हरियाणा का एक ही PCI हो सकता है, समझ गए। तो ये सारी चीजें। स्टेट फार्मेसी काउंसिल, आपके अलग अलग स्टेट की एक फार्मेसी काउंसिल होती है, जैसे UP pharmacy council, Haryana pharmacy council, Uttarakhand pharmacy council. फिर ज्वाइंट स्टेट काउंसिल, दो स्टेट्स की एक साथ ज्वाइंट काउंसिल हो सकती है। रजिस्ट्रेशन ऑफ फार्मासिस्ट, क्योंकि ये फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया किस प्रोफेशन को रेगुलेट कर रहा है, this pharmacy act is regulating the profession of pharmacy. So pharmacist का रजिस्ट्रेशन कैसे होगा, यानी कि कौन कौन से लोग फार्मासिस्ट के लिए रजिस्टर्ड हो सकते हैं। क्या कोई ट्वेल्थ पास वाला रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट के लिए हो सकता है, क्या कोई केमिस्ट का कोर्स किया उसका रजिस्ट्रेशन हो सकता है, क्या कोई डिप्लोमा किया तो उसका हो सकता है, क्या कोई बी फार्मा किया तो हो सकता है। So what are the criterias on that basis they are going to registered as a pharmacist. ठीक है, ये सारी चीजें हम लोग समझेंगे। इसको ध्यान से आप पढ़िए, इसको ध्यान से समझिए, बहुत कुछ आपको मैं समझाने वाला हूँ। पेशेंस से वीडियो को आराम से देखिए। देखिए इसमें मैं पीपीटीज में या कोई भी चीज होता है वीडियोस में बहुत ज्यादा लिख के लाओगे आप। मैं चाहता हूं कि आप मेरे वीडियोस को देखो, मैं आपको कैमरे पर दिख भी रहा हूं, तो आपसे मेरा फेस टू फेस इंटरेक्शन हो, ताकि मेरी चीज को आप सुनो और समझो। और मैं चाहता हूं कि आप हाथ से लिख लिख के नोट्स बनाओ, तो आपको लिखने में ही थर्टी फोर्टी परसेंट याद हो जाता है। ठीक है, तो आप ये काम करते रहिए। वीडियो को जहां लगे कि फास्ट हो रहा है पॉज करके आपको पढ़ाई कर लेनी। चलिए, उसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट आप सभी लोगों के लिए है। वो इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट क्या है, आप सभी के लिए बहुत ही खुशखबरी की बात है कि INNOVATORS ADDA प्लेटफॉर्म ने एक PHARMACISTEXAM के लिए ऑनलाइन क्रैश कोर्स चालू किया है और इस इनिशिएटिव को लॉन्च किया है, जो कि छह महीने का कोर्स है और न्यू ईयर के ऑफर के तौर पर इसको जो है लॉन्च किया गया है। आप इजीली जो इसको देख सकते हैं कि नौ सौ निन्यानवे रुपए केवल, आपके दो तीन महीने के रिचार्ज भर का पैसा बस केवल है, मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपए में, और बहुत कुछ आपको फायदा मिलने वाला है। आपको क्वालिटी लेक्चर्स भी मिल रहा है। जैसे मैं आपको बता दूं, देखिए इसमें एक चीज मैं पेन का कलर चेंज कर देता हूं। जैसे आपको क्वालिटी वीडियो लेक्चर्स भी आपको मिल रहे हैं, नोट्स भी आपको मिल रहा है, गाइडेंस भी मिल रहा है, आप डायरेक्टली मेरे से बात कर रहे हो, इंटरेक्शन कर रहे हो, मेरी देखरेख में सब कुछ हो रहा है। ठीक है, तो देर किस बात का, फटाफट रजिस्ट्रेशन करिए। दस जनवरी दो हज़ार बाईस से बैच स्टार्ट हो रहा है, इसको जल्दी से जल्द इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या मेल करके आप कांटेक्ट कर सकते हैं। थोड़ा सा और डिटेल बता दूं कि क्या क्या इसमें है। एक्चुअली में वीडियो लेक्चर्स आपको प्री रिकॉर्डेड लेक्चर्स भी मिलने वाले हैं, लाइव सेशन भी आपको मिलने वाला है, स्टडी मटेरियल भी आपको मिलने वाला है, डाउट सेशन भी आपका क्लियर होने वाला है, मोटिवेशनल लेक्चर भी मैं आपको डालने वाला हूँ, इंटरेक्टिव टीचिंग यानी कि सामने मैं आपको पढ़ाऊंगा, लाइव भी पढ़ाऊंगा, आप मेरे से बात कर पाओगे, कमेंट कर पाओगे, सारी चीजें। फोकस डेडिकेटेड, ऐसा नहीं कि लेट लपाट वीडियो होगी, ऐसा नहीं, रेगुलर बेसिस पे, डेली बेसिस पे वीडियो आपको मिलेगी। हाँ, अगर कभी मिस होगी, कुछ होगा तो आपको अनाउंस करके बता दिया जाएगा, ठीक है, लेकिन डेडिकेटेड बिल्कुल होगी, बिल्कुल लेट नहीं होगा।
जो लोग जब देखिए आप पेड सर्विसेज ले रहे हैं तो जाहिर सी बात आपको उस चीज का एडवांटेज मिलना चाहिए। इन सारी वीडियोस को आप GPAT, नाइपर, जेई, फार्मासिस्ट के लिए भी यूज कर सकते हैं, यानी कि एक तीर से कई निशाना आप जो है साध सकते हैं। इससे आपके सेमेस्टर एग्जाम में भी हेल्पफुल होने वाला है, अफोर्डेबल प्राइस है ही। आपके केवल तीन महीने के रिचार्ज के बराबर छह महीने का कोर्स हम दे रहे हैं। अगर आप मोबाइल का रिचार्ज भी छह महीने का कराओगे तो अठारह सौ रुपये, दो हजार रुपये का होगा। और मार्केट में आप देखने जाओगे तो सेम कोर्स आपको सात सात हजार, आठ आठ हजार के मिलेंगे, लेकिन आपको मात्र नौ सौ निन्यानवे में मिल रहा है इन्वर्टर्स के। चलिए हम लोग अब वापस आते हैं अपने वीडियोस में, हम लोग थोड़ा बात करते हैं कि क्या हम लोग एग्जैक्टली पढ़ने वाले हैं। देखिए सबसे पहले तो हमें PHARMACY Act के बारे में पढ़ने वाले हैं हम लोग, ठीक है, कि PHARMACY Act है क्या exactly, what are the objectives of pharmacy act, फिर definition pharmacy council of India जो सेंट्रल वाला है जो कि दिल्ली में है। तो ये सब सवाल पूछा जाता है, जो स्टेटमेंट बोल रहा हूं ना ये अपने आप में सवाल है कि सेंट्रल फार्मेसी काउंसिल कहाँ है, दिल्ली में। स्टेट कहाँ है, हर स्टेट की राजधानी में जनरली होता है state pharmacy council, joint state council, registration. थोड़ा सा अब इसको डिटेल में पढ़ते हैं, now covering in a very detailed manner. अब देखिए सबसे पहले ये PHARMACY Act 1948 में आया, इस बात को गांठ बांध लीजिए बिल्कुल एकदम, एक सवाल फिक्स हो गया यहीं से। कभी-कभी आपको कंफ्यूज करने के लिए दूसरा सवाल क्या पूछते हैं कि pharmacy act was enforced in which year, 1948, 1940, 1945, 1954, they will give you option and they will get you confused कि आप कंफ्यूज हो जाओ, but you have to choose the right option. यानी कि 1948 में आया भी और 1948 में लागू भी हुआ, इन्फोर्स भी हुआ। यहां से एक सवाल फिक्स है, आता ही आता है। देखिए यहां पर 4 मार्च 1948 को एक्सटेंड टू होल इंडिया, पूरे देश में लागू होता है ये। कौन सा? PHARMACY Act. पूरा नाम क्या है? The PHARMACY Act, ठीक है। देखिए पहले क्या होता था कि एक्ट के सामने लिखा रहता है दिस एक्ट इन्फोर्स होता है ये पूरे इंडिया में except Jammu and Kashmir, but right now after 2029 जब 5 अगस्त 2019 को डिसीजन लिया गया सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा और एक ऑर्डिनेंस के द्वारा बाद में एक्ट के द्वारा पास करके उसको पूरी तरीके से एक स्टेट का दर्जा दे दिया गया, एक पूरी तरीके से उसको यूनियन टेरिटरी का दर्जा दे दिया गया, ठीक है। तो उसकी वजह से क्या हुआ कि अब जो भी भारत में कानून, पहले क्या होता था कुछ भी कानून बनता था ना तो वो जम्मू कश्मीर में नहीं लागू होता था, क्योंकि वहां का खुद संविधान था, वहां आर्टिकल 370 था, आपको पता होगा आर्टिकल 370, 370 और आर्टिकल 35 था जो कि वहां के परमानेंट रेजिडेंट को डिफाइन करता था। बट अभी तो वो पूरी तरीके से इंडिया में एसिमिलेट हो गया, पहले भी था लेकिन अब कानूनी रूप से पूरी तरीके से हो गया। तो अब ये एक्ट जो कि पहले एक्सेप्ट जम्मू कश्मीर में नहीं होता था, जब एन के जैन की आप किताब पढ़ेंगे, पुरानी किताबें पढ़ेंगे तो उसमें लिखा होगा एक्सेप्ट जम्मू एंड कश्मीर, लेकिन अब किताबें चूंकि पुरानी लिखी हुई हैं लेकिन आपको अपडेट रहना है, यही तो है, जब आप चैनल पे पढ़ते हो या अपडेटेड इंफॉर्मेशन तो आपको फायदा मिलता है। तो अब क्या हो रहा है, पूरे इंडिया में एक्सटेंड हो रहा है, जबकि किताबों में लिखा होगा कि एक्सेप्ट जम्मू एंड कश्मीर, लेकिन वो पुरानी किताब छपी है तब से चली जा रही है वो। अभी नई इंफॉर्मेशन है कि पूरे इंडिया में होता है, क्यों? क्योंकि पूरे इंडिया में उसको अब वो उसको एसिमुलेट कर लिया गया है, ठीक है। ये चीज, ये पूरा जो एक्ट है वो पाँच चैप्टर में बटा हुआ है, छियालीस सेक्शन में, ताकि कोई चीज की डेफिनेशन ढूंढनी हो, हाँ चैप्टर नंबर चार में, चैप्टर नंबर पाँच में, जैसे किताब को चैप्टर वाइज डिवाइड कर दिया जाता है तो आपको पता होता है कि इमल्सन एक चैप्टर पे है, सस्पेंशन दूसरे चैप्टर में है। Easily you can search and usually you can go for the information. तो जैसे आपका इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन होता है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को कई पार्ट में बांट दिया गया है, पार्ट में और कई शेड्यूल्स में। आपने अगर थोड़ी बहुत समझ होगी आपको संविधान में, उसी तरीके से ये जो एक्ट है ना, इसको कई सारे चैप्टर में बांट दिया गया है ताकि पढ़ने की सुविधा, ताकि किसी चीज को सर्च करने की सुविधा हो सके। छियालीस सेक्शन में बांट दिया गया है, याद रखिए। उसके बाद कई सारे अमेंडमेंट, संविधान संशोधन भी आए हुए हैं, सॉरी इस ये ये संशोधन PHARMACY ACT में संशोधन भी आया। क्यों? क्योंकि ये एक्ट कब लागू हुआ था? उन्नीस सौ अड़तालीस में। अब सोचो, अगर अब उन्नीस सौ अड़तालीस के बाद बहुत कुछ दुनिया बदल चुकी। उन्नीस सौ अड़तालीस में जब लॉन्च हुआ तब हम लोग जस्ट आजाद हुए थे, तब हमारी बहुत ख्वाहिशें नहीं थी, हम बहुत दबे कुछ लोगों की तरह कंडीशन हमारी थी, बहुत इकोनॉमी हमारी बहुत पुअर थी। लेकिन अब इंडिया एक सुपर पावर बनने की कगार पे है, ठीक है, लोगों की एस्पिरेशंस बढ़ गई हैं। तो अगर पुराने ढर्रे पे कोई एक्ट चलेगा तो वो फेल हो जाएगा, वो लागू ही नहीं पाएगा, सक्सेस ही नहीं हो पाएगा पूरे इंडिया में। तो यानी कि समाज की एस्पिरेशंस को, आपकी आकांक्षाओं को ध्यान में रखते हुए इसको समय के हिसाब से मॉडिफाई किया जाता है। जैसे मैं आपको एक लगे हाथ इंफॉर्मेशन दे दूँ, क्योंकि चूँकि मैं एनडीपीएस एक्ट की वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन अभी जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो एनडीपीएस एक्ट या अमेंडमेंट एक्ट, अमेंडमेंट एक्ट 2021 लाया गया है और उसमें कुछ उसके डेफिनेशन में संशोधन चेंज कर दिया गया है। यानी कि जब मैंने वीडियो बनाई थी एनडीपीएस एक्ट, तब ये एक्ट, तब ये संशोधन बिल नहीं लाया गया था, अभी पार्लियामेंट में ला के इसमें चेंज कर दिया गया। क्या क्या चेंज लाया गया इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊँगा और आपको बता दूँगा, तो आपको ये सब चीजें पता होनी चाहिए। सो, समय के साथ साथ क्या होता है, वो एक्ट पूरा होना जाता है। जैसे मैं आपको बताऊँ, इंडियन पीनल कोड आईपीसी, जो कहते हैं ना कि तहजीरात धारा इतने हिंद, तहजीरात हिंद के तहत इतना धारा ये, तो वो 1860 का आईपीसी हमारा है, सोचो, और पुलिस उसी पे काम कर रही है अंग्रेजों के जमाने की। और हमारा अब क्या है, पुलिसिंग, स्मार्ट पुलिसिंग की बात है, कम्युनिटी पुलिसिंग की बात हो रही है, और लोग पुलिस जो जो थॉट प्रोसेस है वो पुरानी वही अभी ढर्रे पे चले आ रहे हैं, डरवा के रखते हैं लोगों को, धमका के रखते हैं, वही वाली बात है, जबकि पुलिस को कोऑपरेटिव होना चाहिए। तो इस एक्ट में बहुत दिनों से संशोधन नहीं किया गया है, इसीलिए वो पुरानी मेंटलिटी आज तक चली हुई आ रही है। लेकिन ये जो एक्ट है 1948 का है, तो इसमें कुछ संशोधन करने की जरूरत है। क्यों? क्योंकि अब समाज बदल चुका है, समाज की एस्पिरेशंस बदल चुकी हैं, डिमांड बदल चुकी हैं, ठीक है, ये सारी चीजें। चलिए, मकसद क्या है इसका, अगर ऑब्जेक्टिव पूछा जाए तो ऑब्जेक्टिव लिख लीजिए आप, ऑब्जेक्टिव हेडिंग डाल लीजिए और लिखिए इसका मकसद क्या है। फार्मेसी की प्रैक्टिस को, जो फार्मेसी प्रोफेशन है, जो कि एक टेक्निकल प्रोफेशन है, उसको रेगुलेट करना। क्या रेगुलेट करना, जैसे कि स्टेट फार्मेसी काउंसिल जो बनाया जाता है उसका कॉन्स्टिट्यूशन कैसे होगा, सेंट्रल फार्मेसी काउंसिल जो कि दिल्ली में है उसमें कितने मेंबर होंगे, कितने साल के लिए गठन किया जाएगा, कितने साल के बाद रिकॉन्स्टिट्यूशन किया जाएगा, कौन-कौन से मेंबर होंगे, कौन-कौन से इलेक्टेड मेंबर्स होंगे, कौन-कौन से नॉमिनेटेड मेंबर्स होंगे, ये सारी बात जो कहाँ लिखी हुई है, PHARMACY Act में लिखी हुई है, ठीक है। उसके अलावा जो स्टेट फार्मेसी काउंसिल, जब आप, आपको याद हो कि जब आप किसी वैकेंसी का फॉर्म भरते हो, खास करके PHARMACISTEXAM का जब भरते हो, तो उसमें लिखा रहता है candidate must be B pharma, ठीक है, आपको याद दिला रहा हूं, या डी फार्मा, ठीक है। फिर उसके आगे लिखा रहता है desirable candidate must having the registration with pharmacy council 1948 या candidate should have registered with the state pharmacy council, इस तरीके से लिखा जाता है। तो जब स्टेट फार्मेसी काउंसिल आ जाए यानी कि वो वैकेंसी उस स्टेट की है। जैसे मान लो लिखा होगा candidate must have registered with the MP pharmacy council, यानी कि वो एमपी वालों के लिए वैकेंसी है। अगर केवल लिखा हो कि registered with the pharmacy council act 1948, it means पूरे इंडिया में कहीं भी एलिजिबल है आप। इस बात को आपको समझ जाना, ठीक है। ये सारी चीजें आपको कहीं नहीं बताएगा कोई, पेड कोर्सेज में भी नहीं बताएगा आपको कोई, लेकिन मैं आपको यहाँ पे सारी चीजें क्वालिटी लेक्चर्स आपको दे रहा हूँ, ठीक है। उसके अलावा इनका फंक्शन क्या होता है, इनका उद्देश्य क्या होता है, काम क्या करते हैं ये। फिर जो PCI का सिलेबस होता है, ये जो PHARMACY Act है, इस PHARMACY Act ने PCI का कॉन्स्टिट्यूशन कर दिया। अब PCI क्या करेगा, सिलेबस डिजाइन करेगा। वही सिलेबस तो आप बी फार्मा में पढ़ते हो, PCI का ही तो सिलेबस पढ़ते हो, तो सिलेबस बनाने का काम किसका है, PCI का। फिर आप फार्मासिस्ट हो गए तो मान लो आप यूपी में व्यापार करना चाहते हो, आपने आंध्रा में पढ़ाई की, मुंबई में पढ़ाई की, तो जहाँ पर आप अपना व्यवसाय खोलना चाहते हो, जहाँ पर आप प्रोफेशन स्टार्ट करना चाहते हो, मेरी बात को ध्यान से सुनिए आप, ठीक है, मेरी बातों को ध्यान से आप सुनिए, जहाँ लगे कि वीडियो पॉज कर करके आप देखते रहिए या स्लो करके वीडियोस आप देख लीजिए, फास्ट करके देख लीजिए, जैसा आपको लगे, ठीक है। तो जो ये PHARMACY Act है ये क्या करेगा, PCI का गठन कराएगा, ठीक है। और PCI का गठन कौन करेगा, कौन करेगा इसके लिए, सेंट्रल गवर्नमेंट करती है। तो उसमें भी, उसमें भी अब PCI का काम क्या है, सिलेबस डिजाइन करना कि क्या क्या सिलेबस होना चाहिए बच्चों का, ठीक है, बी फार्मा का सिलेबस क्या होना चाहिए, एम फार्मा का सिलेबस क्या होना चाहिए, सारी चीजें डिजाइनिंग होती है। लेकिन जब आप वैकेंसीज आती हैं बी फार्मा डिप्लोमा बेसिस पे, तो उसमें लिखा रहता है कि candidate should have registered with the pharmacy council. तो यही रजिस्ट्रेशन की बात कर रहे हैं तो आप अब याद रखिए, एक चीज मैं आपको बता रहा हूं, ये कहीं किताब में नहीं लिखी हुई है, ये एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है। आपने पढ़ाई मुंबई से की हो, दिल्ली से हो, कहीं से की हो, मान लो आप हो उत्तराखंड के, आपको व्यापार करना है यूपी में, तो आपको वहां रजिस्ट्रेशन कराना चाहिए। अगर आपने उत्तराखंड में करा लिया, फिर आपको वहां से रजिस्ट्रेशन के लिए ट्रांसफर कराना पड़ेगा वो रजिस्टर, समझ गए? तो अगर आपको पहले से क्लियर है कि मुझे पढ़ाई भले से मैंने मुंबई से की है, मुंबई से की है, लेकिन मुझे अगर यूपी में करना है, प्रोफेशन खोलना है, तो मैं डायरेक्ट वहीं रजिस्टर्ड कराऊंगा, ठीक है। अगर मैंने दिल्ली से मुंबई से करा लिया तो फिर मुझे वहां से ट्रांसफर कराना पड़ेगा। तो ये रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट। और एक होता है लाइसेंस, जो कि जहां व्यापार करोगे तो वहां पर डीआई ऑफिस से लाइसेंस आपको जारी हो जाएगा। फिर कैसे ट्रेनिंग होगी, यानी कि कौन से बंदों का रजिस्ट्रेशन होगा, कौन कौन से लोग रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, कोई भी मुंह उठा कर रजिस्ट्रेशन नहीं करा सकता इस प्रोफेशन में, क्या क्राइटेरिया उसकी है, कैसे एग्जामिनेशन कौन कौन से होने चाहिए, वो सारी चीजें जो है ये डील करता है PHARMACY Act, इससे एसोसिएटेड है। तो यानी कि PHARMACY Act किससे डील कर रहा है, PCI. और ये सारी चीजें सिलेबस हो गया, ट्रेनिंग हो गया, एग्जामिनेशन हो गया, कौन डील कर रहा है, PCI. लेकिन रजिस्ट्रेशन कैसे होगा फार्मासिस्ट का, वो कौन डील कर रहा है, PHARMACY Act डील कर रहा है। कौन डील कर रहा है, PCI डील कर रहा है। ये आपको समझना पड़ेगा। चलिए अब डेफिनेशन हम लोग कुछ समझ लेते हैं, यहां से भी सवाल पूछ दिया था। सेंट्रल काउंसिल, एक होती है सेंट्रल यानी कि केंद्र सरकार की जो मेन है पूरे इंडिया की एक है, कौन है वो, PCI, pharmacy council of India. कहाँ है, दिल्ली में, स्पेसिफिकली न्यू दिल्ली में, ठीक है। और इसकी क्या है, स्टेट फार्मेसी काउंसिल, जैसे UP pharmacy council, Uttarakhand pharmacy council, Bihar pharmacy council, state की राजधानी में होती है, ठीक है। तो ये जो central PCI pharmacy council of India, ये एक रजिस्टर मेंटेन करता है और पब्लिश करता है, इसको बोलते हैं सेंट्रल रजिस्टर। ये रजिस्टर क्या होता है, रजिस्टर यानी कि खाता बही, जिसमें किसका नाम है, फार्मासिस्ट का, आपका, मेरा। जैसे मैंने रजिस्ट्रेशन करा दिया, मैं यूपी का हूं, मैंने रजिस्ट्रेशन कहाँ कराया, यूपी फार्मेसी काउंसिल में। तो यूपी फार्मेसी काउंसिल में मेरा पहला रजिस्टर बनेगा, उसको बोलते हैं फर्स्ट रजिस्टर। लिख लो ये बात, ठीक है। First register maintain by state pharmacy council, ठीक है। फिर उसके बाद क्या होगा, आपको हर साल इसको रिन्यू कराना होता है। कब, 31 दिसंबर को, हर साल की 31 दिसंबर को आपको रिन्यू कराना होता है। फिर अगले साल 1 अप्रैल को जब आप रिन्यू कर दोगे तो सारे फार्मासिस्टों का रिकॉर्ड आ जाएगा। तो फिर पहले रजिस्टर को स्टेट फार्मेसी ऑफ काउंसिल क्या कर देगा, प्रिंट कर देगा, ठीक है, आपका नाम छप के आ जाएगा। फिर ये डेटा किससे साझा करेगा, सेंट्रल काउंसिल से। कौन से सेंट्रल काउंसिल, PCI से करेगा, जो दिल्ली में है, उसको डेटा शेयर करेगा। समझ गए। रजिस्ट्रेशन आपका डायरेक्ट सेंट्रल काउंसिल में नहीं होगा, रजिस्ट्रेशन आपका स्टेट काउंसिल में होगा, लेकिन वहां से डेटा आपका ट्रांसफर होगा। यानी कि जो रजिस्ट्रेशन आप कराते हो ना, उसको एक साल के बाद, पांच साल के बाद, जितनी फीस, जैसे मान लो आप चाह रहे हो पांच साल के बाद रिन्यूअल कराऊं, तो पांच साल की इकट्ठे फीस जमा कर दो, उसको रिन्यू कराना पड़ता है, यानी कि उसकी वैलिडिटी होती है।
एक, समझ गए? लिखा रहेगा this certificate is valid to 31 दिसंबर 2021, उसके बाद वैलिड नहीं है वो। तो जब वैकेंसी जब आप भरोगे ना, जब वहां पे डॉक्यूमेंट चेक होगा, तो आपका याद रखिए कि वैलिडिटी होनी चाहिए, आपको रिन्यू कराते रहना चाहिए बीच बीच में, ठीक है, अदरवाइज गड़बड़ हो जाएगी। और यही रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट तो आप दूसरे मेडिकल स्टोर वाले को बांटते रहते हो कि भैया कुछ पैसे, वो कहता है कि कुछ पैसे दे देंगे और आपके नाम पे चलाते हैं। ये पूरी तरीके से गलत है, लेकिन लोग पैसे कमाने के लिए इस चीज को करते हैं, ठीक है, अपना सर्टिफिकेट बांटते रहते हैं। तो स्टेट काउंसिल क्या है उसके बारे में भी हम लोग समझेंगे, यानी कि state council means what, pharmacy council या state pharmacy council. State council means state pharmacy council. Registered pharmacist means a person who is registered as a pharmacist, उसको बोलते हैं रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट। अगर आपने बी फार्मा कर लिया, डिप्लोमा कर लिया, रजिस्ट्रेशन नहीं कराया आपने, कहां पे? State pharmacy council. Don't be confuse with central pharmacy council. जो सेंट्रल है उसको PCI बोलते हैं, जो स्टेट के है स्टेट में। रजिस्ट्रेशन आपको कहां कराना है? स्टेट में। वहां से डेटा आपको सेंट्रल में ट्रांसफर होगा, डायरेक्ट सेंट्रल में आपका रजिस्ट्रेशन नहीं होता, ये बात आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर आपने बी फार्मा डिप्लोमा कर लिया, रजिस्ट्रेशन नहीं कराया, यू आर ए फर्जी फार्मासिस्ट, आप फर-, फर्जी फार्मासिस्ट, तो आपको कोई मतलब ही नहीं है। इसीलिए कहते हैं कि ऐसे कॉलेजेस में एडमिशन लो जो PCI अप्रूव्ड हो। अगर PCI उनको अप्रूव ही नहीं करेगा तो जब उनकी मार्कशीट लेके PCI में जाओगे तो PCI डाल के चेक करेगा कि कॉलेज मेरे से अफिलिएटेड है कि फर्जी है, ब्लैकलिस्टेड है। अगर अप्रूव नहीं है तो वो आपका रजिस्ट्रेशन नहीं करेगा, तो रजिस्ट्रेशन नहीं करेगा तो आपकी डिग्री फर्जी हो जाएगी पूरी तरीके से। इस बात से बचिए आप, इसलिए एडमिशन लेते वक्त आपको ध्यान देना चाहिए कि college should be affiliated with pharmacy council of India. Please do remember this things. ये कहीं एनके जैन या किसी किताब में आपको नहीं मिलेगा, ये मेरा एक्सपीरियंस है, मैं साझा कर रहा हूं आपसे, ठीक है। तो पढ़ाई के साथ साथ बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपको जानना चाहिए, इसलिए बता रहा हूं ताकि आपकी सोच बढ़े, आपकी नैरो माइंडेड आप मत रहो, ब्रॉड माइंडेड रहो, ठीक है। ये सारी चीज समझेंगे। अब देखते हैं ये फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया कौन है, ठीक है। अब फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया जो होता है ना, इसका गठन, इसको बनाता कौन है? ये काउंसिल है, यानी कि इसका कोई चेयरमैन होगा और इसके कुछ चेले चपाटी कुछ सदस्य होंगे, यानी कि एक चेयरमैन होगा, काउंसिल है तो, और इसके मेंबर्स होंगे, ठीक है। मेंबर्स में भी कुछ नॉमिनेटेड मेंबर्स, ठीक है, और कुछ इलेक्टेड और कुछ एक्स ऑफिशियो मेंबर्स, ठीक है, ऐसे ऐसे होते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें हम लोग को देखना है। तो ये जो फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया जो दिल्ली वाला, जो सेंट्रल फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया है, उसकी बात मैं कर रहा हूं। ये आप वेबसाइट देख लीजिए, यहाँ पर फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया, सवाल पूछ लिया जाता है कहीं से भी। ये स्टेटुटरी बॉडी है, यानी कि इसको एक्ट के द्वारा बनाया गया, इसको कानून के द्वारा बनाया गया है। संविधान में कहीं भी फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया के बारे में नहीं लिखा गया है। ये बात मैं आपको एक्स्ट्रा बता रहा हूं, याद रखिए। एक होता है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, कॉन्स्टिट्यूशनल थोड़ा सा राइटिंग गड़बड़ हो रही है पेन की वजह से, बॉडी यानी कि संवैधानिक संस्था, यानी कि जिसका जिक्र संविधान में हो, समझ गए। जैसे चुनाव आयोग, तो चुनाव आयोग संविधान में लिखा हुआ है कि एक चुनाव आयोग होगा, एक सुप्रीम कोर्ट होगा, एक हाई कोर्ट होगा। तो जो चीज संविधान में लिखी हुई है, जिसके बारे में जिक्र है, उसको बोलते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी। लेकिन फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया के बारे में संविधान में लिखा ही नहीं गया है, उसको एक कानून पास करके, ये जो PHARMACY ACT है कानूनी तो है, ये कानून पास करके लाया गया। तो जब किसी चीज को कानून पास करके बनाया जाता है उसको बोलते हैं स्टेटुएटरी बॉडी, ठीक है, स्टेटुएटरी बॉडी इसको बोलते हैं जो कानून के तहत बनता है, यानी कि संविधान में कहीं नहीं लिखा हुआ है, it is not mentioned in anywhere in the constitution. और कौन से मंत्रालय के अंदर आता है ये भी आपको पता होना चाहिए, हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर के अंदर। ये वही मंत्रालय है जो सीडीएससीओ को भी कंट्रोल करता है। सीडीएससीओ, सीडीएससीओ क्या है? रेगुलेटरी एजेंसीज, और इसका हेड कौन सा है? डीसीजीआई। कंफ्यूज मत हो, ये सब बाद में बताऊंगा, otherwise you will be confuse, ठीक है। सबसे बड़ी इंडिया में पोस्ट होती है, एक्सपीरियंस बेस्ड पोस्ट, सबसे पैसे वाली, पूरा एक ही आदमी डीसीजीआई होता है इंडिया में, drug control general of India. अभी जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो कोविड का टाइम चल रहा है और आप देख रहे होंगे ये दवा अप्रूव हो रही है, बैन हो रही है, कौन डिसीजन ले रहा है? डीसीजीआई, ठीक है। और ये ministry of health and family welfare ही है। एक लगे हाथ इंफॉर्मेशन आपको और बता दूं, इंडियन फार्माकोपिया कमीशन भी इसके अंदर में ही काम करता है, जिसकी ऑफिस कहाँ है? गाजियाबाद में। ये नहीं, ये जिसकी बात कर रहा हूं, ये दूसरा इंडियन फार्माकोपिया कमीशन। और इंडियन फार्माकोपिया कमीशन क्या पब्लिश करता है? इंडियन फार्माकोपिया। और उसके कौन कौन से लेटेस्ट एडिशन है, ये सब सवाल पूछा जाता है। Indian pharmacopoeia is published by Indian pharmacopoeia commission. Indian pharmacopoeia commission किसके अंडर में आता है? Ministry of health and family welfare के अंडर में आता है, समझ गए। और PCI भी ministry of health and family welfare के अंडर में आता है। यानी कि जो ministry of health and family welfare के मंत्री जी होंगे, जैसे अभी जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो डॉक्टर मनसुख मांडवी जो हैं अभी ये ऑनरेबल मिनिस्टर हैं ministry of health and family welfare के। इससे पहले जगत प्रकाश नड्डा जी थे जो कि बीजेपी के अभी अध्यक्ष हैं, ठीक है। तो ये, ये चीज भी आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। उसके पहले गुलाम नबी आजाद थे। तो ये जो मंत्री जी हैं इनका भी कंट्रोल होगा PCI पे डायरेक्ट। क्यों? क्योंकि इनके मंत्रालय के अंदर आ रहा है ये, ये आपको समझना पड़ेगा। ये आपकी PCI है जो दिल्ली में ये बिल्डिंग आपको दिख रही है, देखो लिखा हुआ ना, ये एड्रेस वेड्रेस सब लिखा हुआ है बाकायदे। दिस इज द बिल्डिंग जो न्यू दिल्ली में है, ठीक है। तो फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया को कौन बनाता है? सेंट्रल गवर्नमेंट बना देता है, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट की चीज कौन बनाएगा? सेंट्रल गवर्नमेंट, केंद्र सरकार। तो यहाँ देखो लिखा हुआ, सवाल पूछ लेता है GPAT में, ऑप्शन में दे देगा स्टेट गवर्नमेंट, नहीं, स्टेट फार्मेसी काउंसिल को वो अलग चीज है, ये सेंट्रल फार्मेसी काउंसिल को सेंट्रल गवर्नमेंट ही बनाएगी, इसको कॉन्स्टिट्यूट करेगी, ठीक है। और सबसे पहली सेंट्रल काउंसिल कब आई थी? 1949 में। यानी कि याद रखिए एक्ट आ गया था 1948 में, लागू हो गया था 1948 में, और सबसे पहले काउंसिल जो है वो 1949 में आई, 1949 में आई। ये बात आपको ध्यान रखना है।
अब ये काउंसिल एक बार बन गई तो इसमें मेंबर्स चेंज होते रहते हैं, इलेक्टेड मेंबर चेंज होते रहते हैं, नॉमिनेटेड चेंज होते रहते हैं, एक्स ऑफिशियो मेंबर चेंज होते रहते हैं। ऐसा नहीं कि एक ही बंदा परमानेंट हो जाएगा। तो हर पाँच साल पे इसका रिकंस्टिट्यूशन होता है, याद रखिए। ऑप्शन में दे देगा कंस्टिट्यूटेड एवरी थ्री इयर्स, गलत ऑप्शन है। कंस्टिट्यूटेड एवरी ईयर गलत ऑप्शन है। It is reconstituted every five year, make sure that. अब काउंसिल है तो काउंसिल के मेंबर हो, कौन कौन से मेंबर? नॉमिनेटेड मेंबर। कौन कौन से मेंबर? इलेक्टेड मेंबर। कौन कौन से मेंबर? Ex officio. तो याद रखिए, ये मैं पेन चेंज कर देता हूँ, ये जो एक्स ऑफिशियो मेंबर है ना, ये बहुत एग्जाम में पूछा जाता है, समझ गए। जैसे director general of health services, ठीक है, डीसीजीआई जो ड्रग कंट्रोलर ऑफ इंडिया जो है, इसके एक्स ऑफिशियो मेंबर होते हैं, ठीक है। ये बात आपको याद रखनी है। तो ये सब सवाल पूछा जाता है। अभी इसकी एक और पार्ट आएगा, एक वीडियो में पूरा कवर करना मुश्किल नहीं, तो जो अदर पार्ट आएगा उसमें डिटेल में डिस्कस करूँगा। अभी पूरा होलिस्टिक अप्रोच आपको देने की कोशिश कर रहा हूँ, बहुत सारे लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन आपको देने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है, जिसको जो कि कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी यहाँ से पूछ लिया जाता है, जो कि सेमेस्टर एग्जाम में भी आप लिख लोगे, ठीक है, और आपके वैसे भी जानकारी के लिए होना चाहिए अगर आप फार्मेसी बंद के बंदे हो तो, ठीक है। तो ये आज की वीडियो में हम लोग जो है काफी ये सब चीजें कवर करने की कोशिश की। इसकी वीडियो टू भी आएगी, पार्ट टू भी आएगा। तो अगर आपको वीडियोस पसंद आ रही हैं तो डेफिनेटली आपको जो है देर किस बात की, INNOVATORS ADDA को जो है आपको सब्सक्राइब कर लेना चाहिए और बेल आइकन प्रेस कर लेना चाहिए ताकि आपके पास नोटिफिकेशन फटाफट पहुँचती रहे। देखिए अगर थोड़ा वीडियोस परेशान हो जाए ना तो पेशेंस रख के आप जो है रखा करिए, भरोसा मत खोइए कि सर छोड़ छाड़ के चले जाएँगे, नहीं, मैंने आपसे प्रॉमिस किया है तो मैं आपको हमेशा आपके साथ ही रहूँगा और आपको किसी मुकाम तक पहुँचा के तभी जाऊँगा मैं, ठीक है। देखिए मैं इकलौता पर्सन हूँ और जाहिर सी बात है प्रोफेशनल लाइफ भी होती है, पर्सनल लाइफ भी होती है, जॉब में भी है, पर्सनल घर की भी लाइफ होती है, तो थोड़ा सा मैनेज करना मुश्किल होता है। तो आप लोग अगर वीडियो कभी लेट हो जाए, एक घंटे गए भी एक आध दिन भी, तो आप परेशान मत हुआ कीजिए। ऐसा नहीं है कि मैंने जो है पेड कोर्सेज लॉन्च कर दिया है तो आपका कोई माई बाप नहीं है, नहीं, मैं आपका तब भी ध्यान रखूँगा। मैं जानता हूँ कि बहुत से बच्चे नौ सौ निन्यानवे भी शायद ना अफोर्ड कर पाए, तो उनके लिए भी मैं हूँ, मैं खड़ा हूँ। देखिए सबके लिए मैंने रास्ता खोला, लेकिन जो बच्चे अफोर्ड कर सकते हैं डेफिनेटली उनको लेना चाहिए, क्योंकि उनमें उनको बेनिफिट मिल रहा है काफी चीजें, ठीक है। तो अगर वो पैसा दे रहे हैं तो उनको डेडिकेटेड टाइम भी मिल रहा है। ऐसा नहीं कि जो लोग फ्री देख रहे हैं उनको डेडिकेटेड टाइम नहीं मिल रहा है, ठीक है। डेडिकेटेड टाइम उन्हें भी मैं दूँगा, उनके भी लेक्चर से कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा, ठीक है। लेकिन ये है कि अगर आपको फुल फ्लश जो है फोकस होकर एकदम डेडिकेटेड तैयारी हो, प्रॉपर तैयारी हो, और थोड़ा इधर उधर वीडियोस मिसमैनेजमेंट ना हो, आपको प्रॉपर वीडियोस मिलती रहे, रोज लेक्चर मिलता रहे, आपकी पढ़ाई जारी रहे, तो आपको पेड कोर्सेज जरूर लेना चाहिए। बाकी आप अफोर्ड नहीं कर सकते तो यहाँ भी कंटिन्यू कर सकते हैं, मैं बीच पे वीडियो बनाता रहूँगा, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलिए, आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं।
फेसबुक पेज है INNOVATORS ADDA का, आपको पता ही है, आप वहां से भी फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पर भी आप फॉलो, कमेंट वमेंट यार कर दिया करो आप। देखो एक थोड़ी सी आपसे नाराजगी है कि आप लोग क्या करते हो ना, मैं रिकॉर्ड थोड़ा देख रहा था, 70% इस वीडियो को मुझे पता है कि कई कोचिंग वाले लोग भी देखते हैं और फिर कंटेंट लेके फिर वो अपना कोर्सेज लॉन्च करते हैं और ये सारी चीजें, बहुत सा डेटा जो है चुरा भी लिया है उन्होंने, लेकिन मुझे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कहीं किसी का नॉलेज तो इंप्रूव हो रहा है, ठीक है। और कुछ थोड़ा सा शिकायत ये भी बच्चों से थोड़ा सा रहती है, एक छोटी सी शिकायत है कि आप लोग देखते हैं तो फिर सब्सक्राइब करने में क्यों इतराते हैं आप लोग। सब्सक्राइब कर दीजिए भाई, सब्सक्राइब करने में कोई पैसे थोड़ी लग रहे हैं, आप ही का फायदा है कि आपके पास नोटिफिकेशन प्रॉपरली आएगी, ये बेल आइकन आपके पास आएगा, ठीक है, वीडियोस मिस नहीं होंगी, ठीक है। और कमेंट जरूर कीजिए, कमेंट करते हैं तो उससे थोड़ा साहस बढ़ता है बच्चों, एक आप मेरे अंदर भी क्रिएटिवनेस भी आती है कि अच्छा ये सवाल बच्चे पूछ सकते हैं, तो फिर मैं अगली वीडियो में अगर कोई कमी रह जाती है, कोई होता है तो उसका जवाब मैं अगली वीडियो में दे देता हूँ, ठीक है। तो आप कमेंट जरूर किया कीजिए। बाकी आपको टेलीग्राम चैनल जरूर जो है ज्वाइन कर लेना चाहिए, क्योंकि वहां मैं नोट्स भी शेयर करता रहता हूँ, जो भी नोट्स मैं दे पाऊँ आपको, ठीक है। जब पेड कोर्सेज है तो उसमें एक डेडिकेटेड टीम है, उसमें मैं किसी से और मदद ले रहा हूँ, ठीक है। तो अब आप जब किसी से मदद लूंगा, फिर इंटरनेट चार्जेस, अब देखिए बहुत सब सारी चीजें अगर करेंगे तो थोड़ा सा तो करना पड़ेगा ना वहां पर। अगर किसी से हम हेल्प ले रहे हैं तो उस बंदे को कुछ पे भी तो करेंगे, नहीं तो वो बंदा टाइप करके हमें देगा, फ्री में तो उससे टाइप नहीं करवाएंगे, ठीक है। तो, तो आप पेड कोर्सेज के लिए इतना बुरा मानने की जरूरत नहीं है कि सर पेड कोर्सेज लॉन्च कर दिए, ऐसा नहीं है, आपके लिए भी मैं हूँ, जो लोग नहीं ले पाएंगे, जो लोग अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, ठीक है। वो जो मिनिमल चार्ज रखा गया उसका बस यही मकसद है कि जिससे भी हम लोग प्रिंटिंग करवा रहे हैं, जो इंटरनेट के खर्च वर्च थोड़े बहुत आ रहे हैं, वो उससे बस निकल जाए, बस इतना ही मकसद है, बाकी कोई और मकसद हमारा नहीं है इससे ज्यादा। तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। Thanks for the watching. अपना ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। नमस्कार।